किसान भाइयों नमस्कार, हाजिर है एक बार फिर नई वीडियो नई अपडेट के साथ। तो किसान साथियों बात करते हैं नासिक मंडी के बारे में। किसान साथियों नासिक मंडी का जो माहौल है वो कैसा देखने को मिल रहा है और नासिक मंडी में कितनी तेज़ी, कितनी नरमी, कितनी उछाल देखने को मिल रही है। तो किसान भाइयों इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी और सारी अपडेट के साथ बताऊंगा। चलिए किसान साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अनुरोध है आपसे, अगर आपने हमारे ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अनुरोध है आपसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुंचेगा। तो चलिए किसान साथियों अब जान लेते हैं नासिक मंडी की अपडेट के बारे में। किसान साथियों नासिक मंडी में कितनी उछाल देखने को मिली है और आने वाले समय में जो उछाल है नासिक मंडी से लेकर वो आने वाले समय में कितनी उछाल देखने के जो आसार हैं वो किसान साथियों लग रहे हैं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं नासिक मंडी की अपडेट को लेकर, क्योंकि किसान साथियों नासिक मंडी एक बड़ी मंडी मानी जाती है और अपने एशिया की बात करें तो सबसे बड़ी नासिक मंडी ही मानी जाती है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं नासिक मंडी की अपडेट के बारे में। किसान भाइयों अगर नासिक मंडी की अपडेट के बारे में बात करें, आज दिनांक 24 मार्च हो चुका है, तो सुपर क्वालिटी के अगर प्याज की बात करें किसान साथियों, जो सुपर क्वालिटी का प्याज है नासिक मंडी में 1200, 1100, 1300, 1350 रुपये, 1400 रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। वहीं पर अगर मीडियम माल की बात करें तो किसान साथियों 900 रुपये से लेकर 1100 रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। और जो गोल्टा माल होता है किसान साथियों ये 700 रुपये से लेकर 800, 850, 900 रुपये तक के भाव में देखने को मिला है। अगर गोल्टी माल की बात करें किसान साथियों, जो गोल्टी माल होता है ये नासिक मंडी में गोल्टी माल, छोटा माल, खराब वराब, छठहन माल, ये सब मिला के दो सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। तो स्थिति बहुत ही ज़्यादा नरमी की ओर नज़र आ रही है किसान साथियों।